आ, ये क्वेश्चन JEE MAIN 2022 का है। आ, देखिए इस क्वेश्चन को हमें क्या क्या अपने को गिवन है। बोला है let the point on the plane P, ठीक है ना, आपका आ, एक पॉइंट जो है P plane P पे है, be the equidistance from the point minus four two one and two minus two three. Okay, तो इस क्वेश्चन से आपको क्या समझ में आया? मान के चलो ये एक प्लेन है, ठीक है, और इस प्लेन से दो पॉइंट जो है वो इक्विडिस्टेंस पे लाई कर रहा है। तो एक पॉइंट आपका यहाँ पे A minus four two one है, ओके, और दूसरा पॉइंट जो है आपका इसी से इक्विडिस्टेंस पे आ गया, यहाँ पे बी पॉइंट जो है आपका वो है टू माइनस टू और थ्री, ठीक है। तो क्या आप कह सकते हो एक तरह से इसका मिड पॉइंट जो है वो प्लेन पे लाई करेगा, तो मिड पॉइंट का जो कोऑर्डिनेट हो जाएगा वो क्या होगा, माइनस वन जीरो और टू होगा। ओके, अब बोल रहा है जो ये जो plane P है अपने थोड़ा then the acute angle between the plane P and the plane two x plus y plus three z equals to one, मतलब इन दोनों प्लेन के बीच में जो हमें क्या फाइंड करना है, acute angle find करना है। ओके, तो हमें तो सबसे पहले इस प्लेन का इक्वेशन चाहिए। तो आप बताओ प्लेन का इक्वेशन लिखने के लिए आपको क्या चाहिए होता है? प्लेन का इक्वेशन लिखने के लिए हमें प्लेन पे एक पॉइंट चाहिए और नॉर्मल का डायरेक्शन रेशियो चाहिए। तो अब यहाँ पे अगर देख पा रहे होगे तो प्लेन पे अपने को पॉइंट तो दे रखा है और डायरेक्शन रेशियो क्या इसके हेल्प से मिल जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये दोनों पॉइंट जो है को अगर मिलाएं तो ये क्या होगा, प्लेन के परपेंडिकुलर होगा। एक तरह से कह सकते हैं इस पॉइंट का मिरर इमेज इस प्लेन के अबाउट हमें ये मिला। ओके, तो रिक्वायर्ड मतलब ये जो प्लेन है इसका अगर अपन नॉर्मल का डायरेक्शन रेशियो देखें तो नॉर्मल का डायरेक्शन रेशियो क्या हो जाएगा, क्या आ, अपन कह सकते हैं यहाँ से माइनस फोर या फिर टू माइनस माइनस फोर, ठीक है ना, माइनस टू माइनस टू और थ्री माइनस वन, ऐसा कह सकते हो आप। तो ये आ गया आपका सिक्स माइनस फोर और टू आ गया। ओके, इसी को अपन लिख सकते हैं टू कॉमन लिया जाए तो ये क्या आ जाएगा, थ्री माइनस टू और वन। अब अगर इक्वेशन ऑफ प्लेन लिखें तो पॉइंट पता है, नॉर्मल का डायरेक्शन रेशियो पता है, तो इक्वेशन ऑफ प्लेन भी आ जाएगा।
तो इक्वेशन ऑफ प्लेन लिखने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि हमसे क्या पूछा है, आ, सिर्फ एंगल पूछा है ना, तो वो इसके नॉर्मल के डायरेक्शन रेशियो और इस वाले प्लेन के नॉर्मल के डायरेक्शन रेशियो से मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको इक्वेशन ऑफ प्लेन लिखना हो तो बस लिख देता हूँ एक बार, इसकी ज़रूरत नहीं है। तो three x plus one minus two y minus zero plus one z minus two equals to zero, ठीक है ना। तो यहाँ से ये आ गया आपका three x minus two y plus z plus one equals to zero. एक प्लेन ये है, दूसरा प्लेन आपका, मतलब एक प्लेन तो आपका ये वाला आ गया, ठीक है ना, और दूसरा प्लेन अपने गिवन है two x plus y plus three z. तो यहाँ से लिख सकते हो two x plus y plus three z minus one equals to zero. अब इसके बीच आपको एंगल फाइंड करना है, तो एंगल क्या हो जाएगा भाई, कॉस थीटा इक्वल्स टू क्या लिख सकते हैं, N one dot N two upon mod of N one mod of N two. Acute चाहिए तो इसलिए अपन यहाँ पे मॉड ले लेते हैं। तो अब देख लीजिए क्या हो जाएगा, six minus two plus three upon square root of fourteen square root of fourteen, ठीक है। तो ये आ गया सेवन अपॉन फोर्टीन यानी कि वन बाय टू। तो थीटा का वैल्यू अपन बता सकते हैं, थीटा इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, पाई बाय थ्री, ये इसका acute angle होगा। तो कौन सा ऑप्शन इसमें से करेक्ट होगा, तो सी ऑप्शन अपना करेक्ट है। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, आपने देखा इसमें नॉर्मल का डायरेक्शन रेशियो फाइंड कर लेते हैं इन दोनों के हेल्प से, और यहाँ से एक नॉर्मल आ गया, तो इन दोनों के बीच एक अपने को क्या फाइंड करना है, एंगल फाइंड करना है। ओके।